Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस प्यारे YouTube channel पर। मैं हूं आपका सर मिस्टर डी कुमार और ये वीडियो मैं स्पेशली Bihar Board Matric के सभी छात्रों के लिए बना रहा हूं, क्योंकि आप सभी को पता है लॉकडाउन की स्थिति को देखते हुए हर एक कोचिंग एवं इंस्टीट्यूट बंद है, जिस कारण आप लोगों का पढ़ाई स्थगित हो चुका है। लेकिन आप लोग अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी घर बैठे करना चाहते हैं तो आप इस चैनल के माध्यम से कम्प्लीटली हर एक सब्जेक्ट की तैयारी कर सकते हैं। इसीलिए मैं आपको ये पहला वीडियो प्रोवाइड करवा रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे और इसी तरह की वीडियो आप अप टू डेट पाना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर इसे आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिए और इसे अपने सभी दोस्तों तक शेयर कीजिए, हर एक ग्रुप में शेयर कीजिए, ताकि जितने भी Bihar Board Matric के स्टूडेंट्स हैं वो इसे देख पाएँ और हमारे चैनल या फिर Facebook Page से जुड़ के अपना कंप्लीट स्टडी कर पाएँ। तो दोस्तों, ये डेमो के रूप में मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ, जिसमें ये मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है। और मैं आपको बताना चाहूँगा ये Bihar Board के बोर्ड एग्जाम में 2011 में पूछी गई प्रश्न है, जिसमें पूरे मैथमेटिक्स से क्वेश्चंस लिए गए हैं। मैं आपको ये वीडियो डेमो के रूप में प्रोवाइड करवा रहा हूँ ताकि आप देख पाएंगे कि मैं हर एक क्वेश्चन, या तो वो सब्जेक्टिव हो या फिर ऑब्जेक्टिव हो, हर एक क्वेश्चन को किस प्रकार से डील करते हुए आप लोगों को हर एक पॉइंट समझाते हुए मैं सॉल्व करूंगा। आप लोगों का बहुत ही अच्छे तरीके से मैं प्रिपरेशन करवाऊंगा। तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए अगर आप चाहते हैं कि आने वाले समय में आपको रेगुलर वीडियो मिले। तो चलिए बिना समय वेस्ट किए मैं क्वेश्चन की ओर बढ़ता हूं और ये मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहूँगा, ये 2011 के बोर्ड एग्जाम में पूछी गई प्रश्न है। तो इसमें स्पष्ट रूप से 20 क्वेश्चन, पहले जो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जिसे आप एमसीक्यू कहते हैं, जिसमें एक क्वेश्चन के चार ऑप्शंस रहते हैं, कोई एक ऑप्शन सही होता है। तो इस तरह से जो 2011 में जो क्वेश्चन पूछी गई है तो 20 ऑब्जेक्टिव पहले भी पूछी जाती थी, जिसमें 10 जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन अर्थात चार ऑप्शन वाले होते थे और 10 जो होते थे वो आपको डायरेक्ट आंसर देना होता था, अर्थात एक ही नंबर का होता था, लेकिन आपको आंसर केवल लिखना होता था। तो यहाँ देख सकते हैं 11 से लेकर 20 तक जो है ये आपको इसका आंसर देना होता था और बाकी में जो है आपके ऑप्शंस रहते थे, आपको केवल आंसर वहाँ पे देखकर कौन सा सही है वो आपको लिखना होता था। तो मैं आपको अभी इस वीडियो में यही जो क्वेश्चंस है उसका सॉल्यूशन बताने वाला हूं। तो आप वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को अभी लाइक कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए कि आप जो है आने वाले समय में ऐसे ही वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहला क्वेश्चन जो है यहाँ दिया गया है कि सही उत्तर चुनें। सबसे पहला क्वेश्चन है निम्न में से कौन परिमेय संख्या है। तो आपको पता होगा वैसी संख्या जो पी बाई क्यू के रूप में होती है, जहाँ पी और क्यू दोनों कोई ना कोई अभाज्य पूर्णांक होना चाहिए, अर्थात रूट के अंदर कोई ऐसी संख्या नहीं हो जिसका वर्गमूल ना हो पाए। जैसे ही रूट के अंदर कोई संख्या है जिसका वर्गमूल संभव नहीं है, वो पॉइंट में आता है तो वो अपरिमेय हो जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं रूट थ्री अपरिमेय है। यहाँ देखिए ये कंफ्यूज करने के लिए रूट के अंदर दे दिया है, लेकिन आप देख सकते हैं ये गुना के रूप में है। यहाँ इसे आप टू रूट टू को लिख सकते हैं, दो गुने रूट दो और बट्टा रूट दो। तो आपको पता है ये डिवाइड में है तो दोनों कट जाएगा, केवल दो बच जाएगा। अब दो को आप दो बट्टा एक भी लिख सकते हैं, या फिर जितने भी प्राकृतिक संख्या होती है वो परिमेय संख्या होती है। जितने भी प्राकृतिक संख्या होती है वो भी परिमेय होती है, जितनी भी पूर्ण संख्या होती है वो भी परिमेय होती है। धनात्मक ऋणात्मक जितनी भी संख्याएं हैं वो परिमेय होती है, केवल वो रूट के अंदर नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी जो है ये करेक्ट आंसर होगा कि निम्न में से कौन परिमेय संख्या है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है ये परिमेय संख्या है। आप देखिए यहाँ पे फोर प्लस रूट फाइव आप पढ़े भी होंगे कि सिद्ध करें कि फोर प्लस रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, और ये अपरिमेय है क्योंकि ये रूट के अंदर है, ये बाहर नहीं आ सकता है। इसी प्रकार ऑप्शन नंबर डी भी एक अपरिमेय संख्या है। तो परिमेय का क्वेश्चन पूछा गया है, मैं आपको यहाँ पे अपरिमेय भी क्लियर कर दिया हूँ। अपरिमेय संख्या के लिए क्या डेफिनेशन होता है वो भी आप शॉर्ट में समझ लें। रूट के अंदर वैसी संख्या जिसका पूर्ण वर्ग ना हो सके। अब देखिए पूर्ण वर्ग क्या होता है, जैसे हम चार लिखते हैं तो चार एक पूर्ण वर्ग संख्या है क्योंकि ये दो का स्क्वायर है। जैसे हम आठ लिखते हैं तो आठ ये पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है क्योंकि इसका कोई, ये किसी भी संख्या का वर्ग नहीं है। अगर नौ लिखते हैं तो नौ होता है तीन का स्क्वायर। अगर आप नाइन का वर्गमूल निकालते हैं तो तीन होगा, चार का वर्गमूल निकालेंगे तो दो होगा। तो यही कहा गया है कि रूट के अंदर वैसी संख्या जिसका पूर्ण वर्ग ना हो वो एक अपरिमेय संख्या होगा, क्योंकि देखिए आठ जो है पूर्ण वर्ग नहीं है तो आठ को आप रूट के अंदर लेंगे तो ये अपरिमेय संख्या हो जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर एक का जो आंसर होगा वो आपका बी नंबर ऑप्शन सही होगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए, किसी धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए ए बी का मौस गुने ए बी का लौस निम्न में से किसके बराबर होता है। जब आप यूक्लिड पढ़े होंगे, यूक्लिड विभाजन, तो उसमें आपने पहला ही जो चैप्टर है आप लोगों के एन सी ई आर टी का वास्तविक संख्या, तो उसमें बताया गया गया बताया गया है कि कोई भी दो धनात्मक संख्या, अगर आप मान लीजिए चार और आठ का, चार और आठ का लौसो निकालिए और मौसो निकालिए। देखिए चार और आठ का जब आप एल सी एम निकालेंगे तो आठ आएगा और जब आप एच सी एफ निकालेंगे तो चार आएगा। अब देखिए आठ चार को गुना कीजिएगा तो आठ चार को गुना कीजिएगा तो थर्टी टू होगा। और यहाँ पे दिया गया है कि लौसो गुने मौसो, इस दोनों को गुना कीजिएगा ये भी बत्तीस होगा और संख्या को भी गुना कीजिएगा ये भी बत्तीस होगा। इस प्रकार किसी धनात्मक पूर्णांक ए तथा बी के लिए ए बी का जो मौसो होगा उसको गुना करिएगा उसके ए बी के लौसों से, तो वो संख्याओं के गुणनफल के बराबर होता है, अर्थात ए गुने बी के बराबर होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर तीसरा प्रश्न देख सकते हैं, घात एक वाला बहुपद कहलाता है। देखिए अगर घात एक हो, किसी भी बहुपद का घात एक हो तो उसे एक घाती बहुपद या रैखिक बहुपद कहते हैं। यहाँ पे एक घाती नहीं दिया हुआ है, एक घाती का ही दूसरा नाम है रैखिक बहुपद। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। अब मैं आपको ये भी स्पष्ट कर देना चाहूँगा, जब घात एक वाला बहुपद होगा तो रैखिक होगा, घात दो होगा तो द्विघात होगा, घात तीन होगा तो त्रिघात होगा, घात चार होगा तो चतुर्थ घात, अर्थात जितना घात होगा उतने घात वाला बहुपद हो जाएगा। तो इस इस तरह से तीसरे क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। देखिए इसका एक एग्जाम्पल आप ले सकते हैं, जैसे x प्लस फाइव लिखते हैं तो देखिए x में x का पावर क्या है, एक है, कुछ नहीं है तो एक है, तो ये एक घात वाला बहुपद है, इसे हम रैखिक बहुपद कहते हैं। अगर इसी प्रकार दूसरा कोई यहाँ पे एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं, x square plus two x plus five, तो देखिए यहाँ पे x का मैक्सिमम घात कितना है, दो है, तो ये द्विघात बहुपद हो जाएगा। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में जब आप कमेंट करेंगे, आप रिक्वेस्ट करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं पेज पे हर एक चीज़ बताऊंगा, थ्योरी के साथ साथ क्वेश्चन भी डील करूंगा। आपके एन सी ई आर टी का जितना भी क्वेश्चन है हर एक का सॉल्यूशन मैं आपको दूंगा, हर एक थ्योरी के साथ, तो आप अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। आप अगर आने वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप कमेंट करिए, चैनल को अब भी सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर पेज पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों तक सभी ग्रुप में शेयर कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप फाइव नंबर क्वेश्चन, यहाँ पे फोर नंबर क्वेश्चन जो है त्रिघात बहुपद का सबसे व्यापक रूप। तो देखिए सबसे पहले ये आपको याद रखना है कि त्रिघात बहुपद है तो जो चर राशि है उसका मैक्सिमम घात जो है वो तीन होना चाहिए। त्रिघात का त्रि का मतलब तीन होता है, घात का मतलब पावर होता है। तो मैक्सिमम घात आप यहाँ पे देख रहे हैं सी नंबर ऑप्शन में तीन है, क्योंकि तीन से ज़्यादा नहीं है और तीन से कम भी नहीं, त्रिघात है तो तीन से कम भी नहीं होना चाहिए, तीन से ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए ए में क्या है, मैक्सिमम दो ही है, बी में मैक्सिमम चार जो कि ज़्यादा हो गया, इसमें भी दो है जो कि कम। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि त्रिघात बहुपद में मैक्सिमम घात तीन ही होना चाहिए। तो A x cube plus B x square plus C x plus D जो है ये इसका जनरल जो है टर्म है, जनरल रूप है, जिसको आप व्यापक रूप कहते हैं। तो इस तरह से इसका ये फॉर्म है त्रिघात बहुपद का। अगर द्विघात का पूछा जाएगा जाएगा तो द्विघात का होता है A x square plus B x plus C, और त्रिघात का आपने जान ही लिया, रैखिक का भी मैंने बता दिया ए एक्स प्लस बी होता है, और इस तरह से चतुर्थ घात रहेगा। तो सेम आपको घात को घटते हुए क्रम में लिखना है। जैसे देखिए ए एक्स का power four plus B x cube plus C x square plus D, last में जो है कोई ना कोई अचर आपको संख्या लेना है, और आप सभी को पता है ये जो है ये कांस्टेंट होगा, कोई ना कोई संख्या होगा। तो इस तरह से ये चतुर्थ घात का, चतुर्थ घात बहुपद का जो है व्यापक रूप हो गया। तो मैं आपको हर एक चीज़ डिटेल में आने वाले वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल आपको ये थोड़ी बहुत भी समझ में आ रही हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पांचवा क्वेश्चन जो है ट्रिगोनोमेट्री से लिया गया है, कहता है साइन ए जो है ये तीन बट्टा चार है, तो कॉस ए का मान क्या होगा। देखिए इस तरह के ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सिंपल आपको सॉल्व करने के लिए यहाँ से देखिए आपको पता होगा sine square theta plus cos square theta का मान एक होता है, तो वहाँ से भी आप निकाल सकते हैं कॉस ए बराबर जो हो जाएगा वो रूट के अंदर वन प्लस यहाँ पे one minus sine square theta हो जाएगा, one minus sine square ए है तो थीटा की जगह पे ए है तो ए आप लेंगे, तो साइन का मान यहाँ पे तीन बट्टा चार है तो तीन बट्टा चार का जो है स्क्वायर करके आप निकाल सकते हैं। या फिर देखिए साइन ए तीन बट्टा चार है तो ज़्यादातर आप लोग कैसे निकालते हैं, अब देखिए साइन ए हो गया तीन बट्टा चार और आपको पता है साइन ए क्या होता है, लंब बट्टा कर्ण के बराबर होता है, जिसे आप पी बाई एच लिखते हैं, लंब बट्टा कर्ण, इसको आप कहते हैं पी और कर्ण को कहते हैं एच। ये परपेंडिकुलर हो गया, ये हाइपोटेनस हो गया और एक बेस होता है आधार। तो देखिए आपको पी का मान कितना आ गया, पी का मान यहाँ तीन है, एच का मान आपके पास चार है, तो आपको निकालना है बी अर्थात आधार। तो आप पढ़े होंगे पाइथागोरस थ्योरम में आधार जो होता है वो रूट अंडर कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर होता है, तो चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा और लंब का स्क्वायर तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा। तो यहाँ से आप देखिए सोलह में से नौ घटेगा तो सात बच जाएगा, नौ सात सोलह, तो रूट के अंदर आपको सात मिल जाएगा। तो देखिए पी यहाँ पे आपको तीन हो गया, बी हो गया रूट सेवन और जो एच है वो आपके पास फोर है। अब कॉस ए निकालना है तो देखिए कॉस ए का जो फॉर्मूला होता है वो आधार बटा कर्ण अर्थात बी बटा एच होता है। तो बी का मान यहाँ देखिए, बी का मान आपके पास रूट सेवन है और एच पहले से पता है चार, तो रूट सेवन बटा चार आप ऑप्शन नंबर डी में देख रहे हैं, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए छठा क्वेश्चन जो है टेन ए बराबर होगा, तो टेन ए आप जो है कोटि पूरक फार्मूला पढ़े होंगे, पूरक कोण जो होता है तो उसके अंदर आप पढ़े होंगे टेन ए जो होता है वो कॉट नाइन्टी माइनस ए के बराबर होता है। टेन ए जो होता है कॉट नाइन्टी माइनस ए के बराबर होता है। देखिए जो सिक्स कम्प्लीमेंट्री फार्मूला होता है वो मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए सबसे पहला जो होता है साइन नाइन्टी माइनस थीटा के रूप में आप पढ़े होंगे, या ए भी हो सकता है थीटा के जगह पे ए, तो साइन नाइन्टी माइनस थीटा ये कॉस थीटा होता है। फिर कॉस नाइन्टी माइनस थीटा जो होता है आप कॉपी पे भी इसे नोट कर सकते हैं, ये साइन थीटा के बराबर होता है। फिर होता है sec sec ninety minus theta, ये होता है आपको कॉसेक थीटा। फिर cosec ninety minus theta sec theta, और इस तरह से tan ninety minus theta cot theta, और कॉट नाइन्टी माइनस थीटा जो होता है वो टेन थीटा। ये फॉर्मूला ही है, मैं आपको जब पेज पे बताऊंगा तो इसका पूरा डेरिवेशन के साथ बताऊंगा कि ये किस प्रकार से होता है। फिलहाल सातवां क्वेश्चन देख सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा। देखिए टेन ए जो है ये इसके बराबर है कॉट नाइन्टी माइनस ए। इसी प्रकार ये भी बता दूं सेक नाइन्टी माइनस ए जो ए हो जाएगा ये कॉसेक ए हो जाएगा, cos ninety minus A sine A हो जाएगा और cosec ninety minus A sec A हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन देखिए, किसी बिंदु की एक्स अक्ष से दूरी उस बिंदु का कहलाता है। तो देखिए किसी बिंदु की, मान लीजिए यहाँ पे कोई अक्ष है और किसी बिंदु का, यहाँ बिंदु ले लेते हैं, तो किसी बिंदु की एक्स अक्ष, ये एक्स है ये वाई है, तो एक्स अक्ष से दूरी क्या कहलाएगा, ये क्या कहलाता है, ये आपका कोटि कहलाता है। इसको आप कोटि कहते हैं, इसको भुज। एक्स अक्ष को भुज कहा जाता है, वाई अक्ष को कोटि कहा जाता है। तो ये ऊपर की ओर है तो ये कोटि कहलाएगा। जब एक्स अक्ष से दूरी पूछा जाएगा तो कोटि हो जाएगा, जब वाई अक्ष से दूरी पूछा जाएगा तब भुज होगा। फिलहाल सातवें सातवें क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा वो आपका बी हो जाएगा, कोटि।
आठवां क्वेश्चन देख सकते हैं, निम्न में से कौन वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र है? देखिए आपको पता होगा वृत्त का क्षेत्रफल जो एरिया ऑफ सर्कल जो होता है वो पाई आर स्क्वायर के बराबर होता है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट आंसर होगा। और अगर आपको पूछा जाता है कि वृत्त की परिधि क्या होती है तो वो आपका टू पाई आर होता है। सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल जो होता है वो टू पाई आर होता है। तो वृत्त का क्षेत्रफल पूछा गया, option number C correct answer होगा। ज़्यादातर आपके बोर्ड एग्जाम में फार्मूला बेस पे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जितने भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न होते हैं जनरली वो फार्मूला बेस ही होता है। तो आपको हर एक चैप्टर का फार्मूला अच्छे तरह से कमांड कर लेना है ताकि आप कम से कम ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का अच्छे तरीके से जवाब दे पाएँ। नौवां क्वेश्चन है, संचय बारंबारता वक्र कहलाती है। तो देखिए संचय बारंबारता वक्र जो कहलाती है ये तोरण कहलाती है। आप जब एनसीईआरटी का बुक पढ़ेंगे उसमें स्टैटिक्स आप पढ़ेंगे सांख्यिकी चैप्टर, तो संचय बारंबारता वक्र जो कहलाती है वो तोरण कहलाती है, जिसको ओगिव कहते हैं। और दसवां क्वेश्चन देख सकते हैं, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो आपका पहला ही चैप्टर है, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम दो धनात्मक पूर्णांकों के निम्न में से किसे परिकलित करने के लिए आ, करने की तकनीक है। तो देखिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम जो ए बराबर आपको पता होगा बी क्यू प्लस आर होता है, ये फॉर्मूला है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का। तो इसका उपयोग जो है किस चीज़ के लिए किया जाता है, तो मौसो निकालने के लिए किया जाता है, जिसे आप इंग्लिश में एच सी एफ कहते हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कहते हैं। तो ये मौसो निकालने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तो यही पूछा जाता है यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम दो धनात्मक पूर्णांकों के निम्न में से किसे परिकलित अर्थात निकालने के लिए तकनीक है, तो मौसम निकालने के लिए। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, दस नंबर क्वेश्चन तक आपके चार चार ऑप्शंस थे। अब यहाँ पे जो भी क्वेश्चन आप देख रहे हैं उसमें कोई ऑप्शंस नहीं है, आपको आंसर देना होता है। लेकिन अभी जो फिलहाल जो बोर्ड एग्जाम हो रही है उसमें आपके जितने भी जैसे forty questions, forty percent question पूछे जाते हैं, तो उसमें आपको हर एक के ऑप्शंस दिए रहते हैं, आपको केवल चार में से कोई एक ऑप्शन चूज़ करना होता है। अब यहाँ पे देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन जो है, एक रैखिक समीकरण युग्म जिसका कोई हल नहीं होता है क्या कहलाता है? तो आपको पता होगा जिसका कोई हल नहीं होता है उसे हम अविरोधी या संगत कहते हैं। तो क्या कहलाता है? अविरोधी कहलाता है। इस तरह से आप देख सकते हैं। आपको पता होगा इसका फॉर्मूला क्या होता है, जो रैखिक समीकरण युग्म होता है उसमें कोई हल नहीं होने के लिए क्या शर्त होता है, ए वन बट्टा ए टू बराबर नहीं होना चाहिए बी वन बट्टा बी टू के, तो इसे हम अविरोधी या संगत कहते हैं। फिर देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, टेन पैंतालीस डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। तो आप जब मान सारणी याद किए होंगे ट्रिगोनोमेट्री में, तो टेन पैंतालीस डिग्री का मान कितना होता है, एक होता है। और ये क्यों होता है, कैसे होता है, इसके ऊपर भी मैं आपको जब पेज पे बताऊंगा तो हर एक डेरिवेशन के साथ मैं बताऊंगा कि टेन पैंतालीस एक ही क्यों होता है, इसके पीछे क्या रीज़न है, तो मैं हर एक चीज़ बताऊंगा। तो फिलहाल टेन पैंतालीस का मान जो होता है वो एक होता है।
थर्टीन नंबर क्वेश्चन है cosec square A minus one किसके बराबर होता है? तो आप पढ़े होंगे cosec square theta minus cot square theta जो होता है, ये एक के बराबर होता है। तो यहाँ से देखिए cosec square A minus one इस एक को जो है इधर ले लिया गया है तो इधर प्लस में है तो इधर माइनस में तो कॉट क्या हो जाएगा? आपको बराबर के इस साइड आ जाएगा। तो ये माइनस में है तो ये प्लस में आ जाएगा। तो cosec cosec square A minus one जो हो जाएगा, ये कॉट स्क्वायर ए देखिए जब थीटा होगा तो थीटा आपको प्रयोग करना है, जब ए होगा तो ए प्रयोग करना है। तो यहाँ से जब आप कैलकुलेट करेंगे तो आप पाएँगे कि cosec square A minus one जो होगा वो कॉट स्क्वायर ए के बराबर होगा। तो कॉट स्क्वायर ए इसका आंसर हो जाएगा तेरह नंबर क्वेश्चन का। चौदह नंबर क्वेश्चन है, टेन ट्वेंटी सिक्स डिग्री बट्टा कॉट सिक्सटी फोर डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए मैंने आपको कम्प्लीमेंट्री फार्मूला बताया था जो tan ninety minus theta cot ninety minus theta करके बताया था। तो यहाँ से देखिए इसे आप कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें किसी एक को आपको सेम रखना है, दूसरे को चेंज कर देना है। तो देखिए टेन सिक्सटी डिग्री मैं यहाँ पे टेन ट्वेंटी सिक्स डिग्री ऐसे ही रखता हूँ, और कॉट सिक्सटी फोर डिग्री कब हुआ होगा, जब टेन ये नाइन्टी, यहाँ पे देख सकते हैं जब ये इसको लिखेंगे आप टेन ट्वेंटी सिक्स डिग्री और नीचे वाले को लिखेंगे कॉट सिक्सटी फोर डिग्री को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, कॉट ये ninety minus twenty six degree आप लिख सकते हैं। तो यहाँ से आप देखिए नाइन्टी माइनस ट्वेंटी सिक्स जो है सिक्सटी फोर होगा, तो इसको हम ऐसे लिख लिया। अब फॉर्मूला आ गया कॉट नाइन्टी माइनस थीटा, तो ये टेन ट्वेंटी सिक्स डिग्री ऊपर में होगा और नीचे में कॉट नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, टेन थीटा ही होता है। तो टेन और थीटा की जगह पे क्या है ट्वेंटी सिक्स डिग्री, तो ट्वेंटी सिक्स डिग्री दोनों ऊपर नीचे सेम है, कट जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। जब ऊपर नीचे पूरा पूरा कट जाता है तो उसका जो आंसर बच जाता है वो एक होता है। तो इस तरह से इस तरह का जब भी क्वेश्चन आपको पूछा जाए आप आंख मूंद कर इसका आंसर एक दे सकते हैं, क्योंकि जनरली इसका आंसर एक ही होता है। तो फिलहाल चौदह का आंसर एक होगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, सूत्र M one X two plus M two X one बट्टा M one plus M two, M one Y two plus M two Y one बट्टा M one plus M two क्या कहलाता है। तो जब आप कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जिसे आप निर्देशांक ज्यामिति कहते हैं उसमें आप पढ़े होंगे इस फॉर्मूला को आप विभाजन सूत्र कहते हैं। तो इसे क्या, ये क्या कहलाता है, तो विभाजन सूत्र कहलाता है। आपको पता होगा जब एक या एक अनुपात पाँच के अनुपात में किसी रेखाखंड को विभाजित करते हैं तो आपको मध्य बिंदु का निर्देशांक या फिर कोई भी बिंदु का निर्देशांक पूछा जाता है, तो ये इसी फॉर्मूला की सहायता से आप निकालते हैं। सोलह नंबर क्वेश्चन है, बिंदु P X one Y one, देखिए एक बिंदु P है जिसका निर्देशांक निर्देशांक एक्स वन वाई वन है, फिर दूसरा Q है जो एक्स टू वाई टू निर्देशांक है के बीच की दूरी। तो देखिए बीच की दूरी आप निकालने के लिए आपको पता होगा दो बिंदुओं के बीच की दूरी क्या होता है, रूट अंडर लिख सकते हैं आप x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं root under x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर। देखिए यहाँ पे होल स्क्वायर के रूप में दिया गया है, कंप्लीट स्क्वायर के रूप में, तो आप जो है इसको पहले भी ले सकते हैं और वाई टू को बाद में भी डाल सकते हैं, कोई भी परिवर्तन आंसर में नहीं होगा, इसीलिए ये दोनों फार्मूला आपके लिए एप्लीकेबल है। तो इस तरह से इसका आंसर जो हो जाएगा ये आपका या तो ऊपर वाला होगा या तो नीचे वाला, दोनों जो है सही है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, दो त्रिभुज में संगत कोण बराबर, कहता है देखिए दो त्रिभुज है, दोनों त्रिभुज का संगत मतलब जो संगत जैसे ऊपर वाला तो इसका भी ऊपर वाला साइड, लेफ्ट वाला तो लेफ्ट, राइट वाला तो राइट, ये सभी कोण जो है आपस में बराबर हो तथा संगत भुजाएं एक ही अनुपात में हैं, सभी भुजाएं जो है एक ही अनुपात में हैं, तो इन दो त्रिभुजों को क्या कहते हैं? तो ये त्रिभुज जो है समरूप त्रिभुज होता है, क्योंकि समरूप का ही कंडीशन है। समरूप त्रिभुज में जो है संगत भुजाएं आपस में संगत भुजाएं जो है वो समानुपाती होती है और कोण जो है समान कोणिक होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा समरूप। दो त्रिभुज को क्या कहें, कहते हैं? तो समरूप त्रिभुज कहते, कहते हैं। फिर अठारह नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। देखिए आपको पता होगा पाइथागोरस थ्योरम में एक समकोण त्रिभुज होता है और इसमें आपको ये भी पता होगा कि ये एच है, ये पी है, ये बी है। तो इस तरह से कर्ण का वर्ग कहता है एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग, कर्ण का वर्ग शेष दो भुजा, शेष दो क्या बच गया पी और बी, ये बराबर होता है P square plus B square के। कहता है बराबर होता है, इस प्रमेय को किसने प्रतिपादित किया? तो इस ये जो फार्मूला है इसको हम कौन सा फार्मूला कहते हैं? तो ये पाइथागोरस का फार्मूला है, समकोण त्रिभुज के से ये जो है फार्मूला डिराइव किया गया है। तो इस, इस फार्मूला को जो प्रतिपादित किए हैं वो पाइथागोरस जी ने प्रतिपादित किए हैं। वैज्ञानिक का नाम जो है वो पाइथागोरस है और इन्हीं, उन्हीं के नाम पे इस फार्मूला का प्रतिपादन किया गया है। तो इस, इसका जो आंसर होगा, इस प्रमेय को किसने प्रतिपादित किया? तो पाइथागोरस ने, इसीलिए आप इसको कहते हैं पाइथागोरस थ्योरम। ये जो है पाइथागोरस थ्योरम है। फिर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए एक अर्धगोला जो सॉलिड के रूप में होता है, ये आप मान लीजिए ये एक अर्धगोला है, यहाँ पे आपको पता है कि कंप्लीट गोला इस तरह का होता है, इस तरह का होता है। यहाँ पे कोई मेरे पास इंस्ट्रूमेंट नहीं है तो मैं हाथ से ही बता रहा हूँ। तो देखिए ये अर्धगोला मतलब इसको आधा काट लीजिए। अब ये किस रूप का हो गया, इस रूप का हो गया। तो कहता है अर्धगोला का यहाँ पे वक्र पृष्ठ, जब जैसे ही ये ज़मीन पे रखेंगे तो ये ज़मीन के अंदर नीचे जो है छिप जाएगा, तो ऊपर का केवल भाग, ये वक्र पृष्ठ का मतलब होता है जो टेढ़ा भाग हो, जो टेढ़ा मेढ़ा हो उसे वक्र कहते हैं। तो वक्र पृष्ठ केवल इतना का निकालना है। तो आपको पता है गोला का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल जो होता है वो फोर पाई आर स्क्वायर होता है, और इसको आधा कर दिया गया तो आधा का क्या हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर का आधा जो होगा वो टू पाई आर स्क्वायर होगा। अगर संपूर्ण पूछा जाता तो फिर हम नीचे का भी लेते, लेकिन केवल वक्र पूछा गया तो वक्र टू पाई आर स्क्वायर होगा, जहाँ पे आर का मान आपके पास तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर दे दिया गया है। तो आप को आप कैसे रखेंगे, जैसे टू पाई आर स्क्वायर है, टू पाई आर स्क्वायर होता है तो दो गुने पाई को आप पाई भी रख रख सकते हैं, या इसका मान बाईस बटा सात गुने यहाँ पे देखिए आर का मान है तीन पॉइंट पाँच, तो तीन पॉइंट पाँच गुने तीन पॉइंट पाँच। दोस्तों अगर आप पूरा वीडियो ज़रूर देखें तो ये जो मैथमेटिकल कैलकुलेशन है इसे कैलकुलेट करके आप कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर बताइए कि इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि मैं अभी यहाँ पे जो है जल्दी जल्दी में सॉल्व नहीं कर पाऊँगा, वीडियो भी लंबी जो है बन गई है, तो आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और लास्ट जो क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन, किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग कितना होता है। तो आपको पता होगा जो आप प्रोबेबिलिटी चैप्टर पढ़ेंगे उसमें घटना जितनी भी घटनाएं हैं उन सभी का जो योग होता है वो एक के बराबर होता है। देखिए कभी भी प्रायिकता, प्रायिकता का मान मैं बता देता हूँ, प्रायिकता का मान जीरो से कभी भी बड़ा होता है जो पीई होता है घटनाओं की प्रायिकता, और एक के बराबर हो सकता है, एक से हमेशा छोटा ही होगा। तो इस तरह से देख सकते हैं ये इस तरह का इसका प्रायिकता का मान होता है, जीरो से बड़ा लेकिन एक से हर हमेशा छोटा होता है। और अनिश्चित घटना की प्रायिकता अर्थात जो घटना घटी ही ना हो उसकी प्रायिकता जीरो होती है, तो ये भी आप याद रखेंगे। फिलहाल बीस नंबर क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा कि किसी प्रयोग की सभी प्रारंभिक घटनाओं की प्रायिकताओं का योग जो होता है वो एक होता है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, और इस तरह की वीडियो आप पाना चाहते हैं तो आप कमेंट करके निश्चित रूप से बताएं। मैं प्रयास करूंगा कि इस लॉकडाउन की स्थिति में आप लोगों को बेहतर एजुकेशन प्रोवाइड करवा सकूं। आप अपने सभी दोस्तों तक इस चैनल को प्रमोट भी कीजिए। अगर पेज पे देख रहे हैं Facebook Page पे, तो Facebook Page को भी अपने सभी ग्रुप में शेयर कीजिए। मिलते हैं नए वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय भारत।
Subscribe our channel and press the bell icon and never miss any update.